Hello students, आज के वीडियो हम लुक करेंगे Relative Velocity of Rainfall इसको Rain Man Problem भी बोलते हैं हमको कोशन ऐसा दे रखा होगा कि एक stationary observer को ground में कोई observer रुका हुआ है एक man रुका हुआ है, standing man उसको rainfall vertical आते हुए लग रही है और अब अगर man चलने लगता है if man starts to walk or to run if we start cycling ऐसा को scenario है तो अब उसको rainfall किस speed से किस direction में आते हुए लगेगी एक तो यह question है दूसा question यह है कि उसको अगर rainfall से बचना है और rainfall से बचने के लिए उसको umbrella लगाना पड़ता है तो umbrella को किस direction में लगाना पड़ेगा इसका वैसे उल्टा question भी बनता है कि rainfall पहले oblique हो रही हूँ और man किस तरीके से चले कि अब उसको rainfall vertical आते हुए लगने लगे तो इस type के question करते कैसे हैं तो पहले चीज़ तो आप यह सबज़ लेज़े कि जो भी observer होता वो अपने आपको rest में लेता है और जिस direction में वो चला होता है दुनिया के हर चीज़ उसको appear होती उतनी speed से उल्टी बाकि तो जो object के अपनी खुद velocity होगी वो होई होगी पर observer का यह bias होता है कि अगर वो east चला है तो वो सब में अपना एक velocity का west component जरू देखेगा अपनी वज़े से अगर वो word के लिए upward चला है तो उसको हर चीज downward जाते हो लगेगी उल्टे का एक sense रहता है यह तो relative velocity होती है तो हम इसी को यहाँ पर use करेंगे अच्छा अगर आपने relative velocity वाला मेरा वीडियो देखा हो तो आपने उसमें जरूर देखा होगा velocity of object with respect to observer होता है velocity of object minus velocity of observer velocity of a with respect to b होता है va minus vb जैसे मालनों दो car चल ले हो यह car या bus वाला question एक car कहीं जा रही है north में बस जारी है इसमें पुछा गया bus के driver को car के दर जाते हो लगेगी car के driver को bus के दर लगेगी तो क्या करोगे velocity of car with respect to bus is velocity of car minus velocity of bus velocity of bus with respect to car velocity of bus minus velocity of car जैसे एक sip दूसरे sip को चलता हुआ देखें sip 1, sip 2 velocity of 1 with respect to 2 v1 minus v2 यह relative velocity का basic fund आ है velocity of object with respect to observer is velocity of object minus velocity of observer same चीज यहाँ पे भी लगेगी man जब चलने लगता है तो मालो वो vm से चलना है और rainfall vr से हो रही है velocity of rainfall with respect to man यह होगे relative velocity अब vr, vm यहाँ ते absolute ले रहे हैं विससे यह बात मैं कई बार बोल चुका हूँ कोई भी velocity absolute नहीं होती ग्राउंड के frame में अर्थ के frame में जब question करते हैं जब man रुका हुआ था stationary observer को अर्थ के frame में जो velocities होती हूँ अर्थ के respect में जो चीब move कर रहे है अब जिसे man move कर रहा है तो वो अब जो rainfall को देखेगा तो वो वाली velocity, relative velocity तो वही तो मैंने लिखा vrm, velocity of rainfall with respect to man यह क्या होगा velocity of rainfall minus velocity of man vr minus vm कैसे निकालेंगे तो देखे, man road पे कहीं पे भी चलें 900 east west, वो xy plane है rainfall vertical हो रही है, वो z में हो रही है तो अब हम x, y, z, three dimensional figure तो बनाएंगे नहीं, board में या, copy में exam में question करते वक्त तो आप हमेशा rainfall को vertical देखा हो vertical downward हो रही है, तो आप उसको vertical downward देखा हो man कहीं पे भी चले, आप उसको horizontal ही दिखाओगे man कहीं पे भी चले, उसे क्या दिखाओगे horizontal, तो ये rainfall की velocity vr vertical, man कहीं पे भी चले, तो मैंने man को जो मैं क्लास में करा रहा तो मैंने south दिखाया था, तो ये दिखाया है मैंने man को south में, vm, अब जब man south में चल ला है, vr और vm हमारे पास आगए, हम मुझे चाहिए vr minus vm, vector subtraction, तो भी vector subtraction निकालते कैसे हैं, a minus b a plus minus b करके minus कैसे निकालते हैं, किसी vector का तो देखे, vector subtraction, addition से निकालते हैं, और a minus b कैसे निकालते हैं, a plus minus b, b को revert कर दो, minus निकालने का मतलब, किसी vector कर दो उसको वेक्टर में add कर दो, subtraction में से अडिशन से निकालते हैं, यह तरीका मैंने बताया, उसके बाद चैब triangle यूज करो, चैब hologram यूज करो, और फिर मैं जो यूज करता हूँ, initial to final, तो यह रहा मेरा vr, यह था vm, vr-vm निकालने के लिए, मैंने vm की direction उल्टी कर दी तो minus vm आ गया, अब देखे, vr-vm मेरे सामने, मुझे vr और vm को subtract करना था, बट vr-vm को add करना है, vr plus minus vm करना है, तो आप क्या करो, यह पकड़ो initial, यह पकड़ो final, दोनों के बीच में straight line, जो तो यह रही, दोनों के बीच में straight line, यह बनके vr-vm, vr-vm ही vr-vm होती है, तो यह बनके velocity of rainfall with respect to man, with respect to man, ground के frame में rainfall जिदर हो रही थी, actual speed, actual direction थी, man के frame में जो rainfall हो रही है, वो rainfall की apparent speed और apparent direction है, तो यह मैंने लिखा actual, यह लिखा मैंने apparent, ऐसा होते हुए, appear होगी, बनलब यह अब लगेगी, कि rainfall ऐसी हो रही है, आप देखे रहोगे, इसका magnitude जो है, यह hyp and clock के magnitude से जादा है, यह कि rainfall अब ज़्यादा speed से आते हुए लगेगी, यह हम लोग experience भी करते है, everyday life में, rainfall कुछ-कुछ vertical हो रही है, यह फिर बिल्कुल exactly vertical हो रही है, और आप स्कूर्टी तेजी से बगाओ, cycle तेजी से बगाओ, तो आपको rainfall और oblique होने लगती है, और आपको ज्यादा तेजी से आते है, ज्यादा speedly आते हुए लगने लगती है, क्योंकि वो relative velocity हो, relative velocity apparent होती है, but actual feel होती है, मतलब कहने है, मतलब यह है, जब आप स्कूर्टी बहाते हो, तो आपको rainfall सच में ज्यादा speed से लगती है, क्योंकि आपके frame में वही actual है, तो देखे, angle भी change हो एंगिल देखे 10 theta, इसका theta निकाल लें, तो 10 theta perpendicular upon base से Vm upon Vr आएगा, तो मैं जितनी तेजी से भागेगा Vm ज़्यादा, तो theta भी बढ़ेगा, तो rainfall theta बढ़ने से और ज़्यादा oblique होती हो लगेगी, vertical से और ज़्यादा बड़ा angle बनाएगी, अच्छा, अब rainfall कितनी speeds आते हो लग रही है, यह तो VR है, यानि कि हैपड़नी उसका मैंकूर, Pythagoras from से under root Vr square plus Vm square, इस तरफ आते हो लग रही है, तो man जिदर भाग रहा था, उसके opposite आते होए, तो अब एक question कर लेते हैं, जल्दी से, then fall 10 km पराहर से downward हो रही है, man 20 km पराहर से चलना east, अब अगर man east चलना है तो rainfall किदर आते हो लगेगी, some degree west लगेगी, यह तो हो नहीं होना है, यह मैंने figure बनाया है, rainfall 10, यह दिखा है, man को 20 east से, VR minus Vm करोगो, तो 20 west हो गया, initial to final मैंने जोड़ दिया, तो under root 10 square plus 20 square, यह होगे rainfall की speed with respect to man, man को under root 10 square plus 20 square, 10 root 5 से आते हो लगेगी, किदर लगेगी, तो man east ज आपको याद नहीं रखना है Vm upon Vr और रहें, Quran driverelle पर यहाद रखना है, 10 theta 20 upon 10, कितना है तो, 10 theta 2 का तो theta कितना, 10 inverse 2, 10 inverse 2 का angle from vertical towards west, 10 inverse 2 का angle from vertical towards west, 10 inverse 2 का angle from vertical towards west, ya आपकी rainfall की speed or direction, 10 inverse 2 from vertical towards west. rainfall इतनी speed से इस direction में आते हुए लगेगी ठीक, अच्छा, man को अगर बचना है rainfall से तो यह umbrella लगाना पड़ेगा यह रवी चाता, चाता, यह रहाँ चाता, rainfall से बचा लेगा rainfall वाला जो arrow आ रहा था, अब चाते को किस angle पर लगाना तो चाता आप normally पहले vertical पकड़ होगे, आपने tilt किया, तो vertical से इतनी ही तो tilt करोगे यह वाला angle तो यह होगा जो यह वाला angle है, दोने angle सेम है तो वही 10 verse 2, 10 verse 2 का angle from vertical से चाता, आपको east की तरफ लेजाना पड़ेगा तो आप rainfall से बच जाओगे, तो to prevent man को अगर rainfall से बचना है तो आपको कितने angle पर लखाना पड़ेगा, 10 verse 2 from vertical towards east, यह आपका अंसर हो गया और rainfall अब कितने साते हो लगी, 10 root 5 km पर आच से, आते हो लगेगी towards west की तरफ तो एक और में वीडियो बनाऊंगा, जहां पर उल्टा होगा, यहां पर था rainfall vertical, man के चलने से लगी थी oblique दूसरे में होगा कि rainfall है oblique, man के चलने से लगेगी vertical